Hello students, welcome to NTA NET education preparation. आज के सीक्वेंस के रिगार्डिंग एक important topic that is difference between western and Indian philosophy के बारे में हम लोग डिस्कस करेंगे। बेसिकली ये जो टॉपिक है that is B Ed second year के नॉलेज एंड curriculum का जो पेपर है उसके यूनिट वन से क्वेश्चन नंबर वन का फर्स्ट पार्ट ही मैंने लिया है। इंपॉर्टेंट टॉपिक है as per according to your M Ed, your M A education, your NET education. तो चलिए स्टार्ट करते हैं students, difference between western and Indian philosophy. क्या डिफरेंस है दोनों फिलोसफी के बीच में, यानी कि भारतीय और पाश्चात्य दर्शन में क्या अंतर है। सबसे पहले जनरल सी बात करते हैं, फिलोसफी क्या है। Philosophy is the study of general and fundamental nature of reality, existence, knowledge, values, reasons, mind and language. अगर हम लोग फिलोसफी की बात करें तो फिलोसफी स्टडी है, किस चीज़ की स्टडी है? जनरल और फंडामेंटल नेचर की, यानी कि बेसिक सा नेचर या फिर जनरल नेचर। किस चीज़ के जनरल नेचर, किस चीज़ के बेसिक नेचर की यहाँ पर बात हो रही है? यहाँ पर बात हो रही है कि वास्तविकता क्या है, अस्तित्व क्या है, ज्ञान क्या है, वैल्यूज क्या है, लॉजिक्स क्या है, तर्क वितर्क क्या है, मस्तिष्क कैसा है, भाषाएँ क्या हैं, इन सब की स्टडी के बारे में यहाँ पर फिलोसफी जो है वो बात करती है। The ancient Greek word philosophia was probably coined by Pythagoras, which literally means love of wisdom, यानी कि बुद्धि से प्रेम, and divided into many subfields. जो फिलोसफी है वो आगे बहुत सारी सब फील्ड्स में डिवाइडेड है। अगर हम लोग क्रोनोलॉजिकल वे में बात करें, यानी कि टाइम पीरियड के हिसाब से बात करें, तो यहाँ पर दो प्रकार के मेनली टाइम पीरियड की बात की जाती है। एक तो आता है एंशियंट यानी कि पुरानिक और मॉडर्न यानी कि आधुनिक। टॉपिक वाइज बात की जाए तो बहुत सारे टॉपिक्स आप यहाँ पर ले सकते हो, epistemology, logic, metaphysics, ethics and aesthetic, यानी कि ज्ञान मीमांसा हो गया, आपका तत्व, आपका तत्व मीमांसा हो गया, एथिक्स हो गया, एस्थेटिक्स हो गया। और अगर यहाँ पर स्टाइल की बात की जाए तो मेनली जब भी हम लोग फिलोसफी की बात करेंगे तो सबसे इम्पॉर्टेंट और सबसे जो सही जो स्टाइल माना जाता है वो क्या होता है, विश्लेषणात्मकता, यानी कि किसी भी एक पर्टिकुलर पॉइंट के हर एक एस्पेक्ट के ऊपर बात करना। किसी भी चीज़ के, अगर आप किसी भी चीज़ के बारे में अगर आप बात कर रहे हो तो उसके हर एक एस्पेक्ट के बारे में बात करना, टटोलना, that is विश्लेषणात्मकता। अब देखिए यहाँ पर आप डिफरेंस करने जा रहे हो western philosophy और Indian philosophy के, sorry western philosophy, yes western philosophy और Indian philosophy के बीच में, तो यहाँ पर आपको जब भी दो चीज़ों के बीच में अगर डिफरेंस बताना है तो कुछ एक चीज़ों को आधार मान करके ही तो डिफरेंस बताएँगे ना। आपके दिमाग में कुछ चीज़ें होनी चाहिए जिनके आधार पर आप ये बता सकेंगे भी ये दो चीज़ें आपस में एक दूसरे से डिफरेंट हैं। तो यहाँ पर जब हम लोग western और Indian philosophy के <coughs> डिफरेंस की बात कर रहे हैं तो कुछ एक चीज़ों को आधार बनाया, जैसे कि क्वेश्चनिंग दोनों फिलोसफी क्या क्वेश्चन उठा रही हैं, दोनों किस चीज़ की समीक्षा कर रही हैं, जनरली सिस्टमेटिकली अप्रोच दोनों की क्या क्या अप्रोचेज है, एंड ऑन रैशनल आर्ग्यूमेंट्स, और दोनों किस चीज़ के ऊपर आर्ग्यूमेंट्स जो हैं वो कर रही हैं। अगर हम लोग फिलोसफी की बात करते हैं, it means any body of knowledge, ठीक है। और ये जो बॉडी ऑफ नॉलेज है ना, वो भी आगे डिवाइडेड है कुछ फिलोसफीज़ में, जिनके रिगार्डिंग हम बात करते हैं नेचुरल फिलोसफी की, मॉरल फिलोसफी की और मेटाफिजिकल फिलोसफी की, कि ठीक है, प्राकृतिक, नैतिक और तात्विक। western philosophy जो है ना, ये philosophical thinking in the western और occidental world. Western philosophy of course western world से आई है, beginning with your ancient Greek and Rome, extended through central and western Europe. और ये किसको अपोज करती है? ईस्टर्न फिलोसफर्स को अपोज करती है, जिसके रिगार्डिंग हम लोग बात करते हैं इंडियन फिलोसफर्स की, चाइनीज़ की, रशियन और जापानीज फिलोसफर्स की। इसके अलावा और भी बहुत सारी कॉन्टिनेंट्स जो है ना वो आते हैं। देखिए, रुडार्ड किपलिंग ने कहा था कि east is east and west is west. अगर हम लोग ईस्टर्न फिलोसफी की बात करते हैं तो ईस्टर्न फिलोसफी में जो मेन चीज़ उठाई गई थी, फिलोसफी का जो मेन आधार था ना, वो था स्पिरिचुअलिज्म। अगर हम लोग western philosophy की बात करते हैं तो वहाँ पर फिलोसफी का आधार था लॉजिक्स, क्योंकि वहाँ पर जो लोग थे ना वो मटीरियलिज्म थे, मटीरियलिस्टिक्स थे, सॉरी, ठीक है। वहाँ पर हर चीज़ के कारण को ढूंढा जाता था, उनके पास हर चीज़ की सत्यता का प्रमाण होता था। लेकिन इंडियन फिलोसफी में क्या किया जाता था, एक्सेप्ट कर लिया जाता था। western philosophy में strives to find and prove the truth, यानी कि किसी भी चीज़ को ढूंढना, फाइंड आउट करना और उसके बाद उसके कि वो चीज़ ऐसी है तो उसके पीछे छुपे हुए कारण के बारे में पूरी तरह से जानकारी प्राप्त करना, और जो भी आपने जानकारी प्राप्त की है वो बिल्कुल सत्य होनी चाहिए। western philosophy में किसी भी पर्टिकुलर ओपिनियन को एज इट इज़ नहीं लिया जाता था। ये नहीं कि अगर पीछे से अगर हमें कोई भी विचार मिला है तो हम उसको एज इट इज़ ही उठा लेंगे, नहीं, उस पर्टिकुलर फिलोसफी के ऊपर दोबारा से खोजबीन भी होती थी, और अगर उसके ऊपर खोजबीन नहीं हुई है या फिर आप उसके ऊपर खोजबीन नहीं करना चाहते हो, आप उसके ऊपर एनालिटिकल विश्लेषण नहीं करना चाहते हो, तो पुरानी जो चीज़, पुराना जो ज्ञान आपने प्राप्त किया है, उस ज्ञान मतलब कि वो वो जो ज्ञान है ना, उसकी सत्यता का प्रमाण जो है वो होता था। क्लियर है? लेकिन अगर हम लोग यहाँ पर बात करते हैं ईस्टर्न फिलोसफी की, तो यहाँ पर ट्रुथ को एक्सेप्ट किया जाता है। जो चीज़ आपके सामने होती है, अगर पीढ़ी दर पीढ़ी यहाँ पर जो ज्ञान है ना उसका हस्तांतरण होता है, ठीक है। कोशिश तो ये की जाती है कि जो कस्टम्स, जो रिचुअल्स, जो रीति रिवाज पीछे से चले आ रहे हैं वो एक पीढ़ी से दूसरी पीढ़ी को दे दिए जाते हैं, और सत्यता का प्रमाण बहुत ही कम माना जाता है। हाँ, उसमें टाइम टू टाइम कुछ मॉडिफिकेशंस जो है ना वो अब हो रहे हैं। तो इसीलिए ही यहाँ पर बात की गई है कि accepts the truth as given and is Interested in finding balance ठीक है जी? देन अगर हम लोग western philosophy की बात करते हैं तो यहाँ पर इंडिविजुअल राइट्स की बात की जाती है कि एक पर्टिकुलर व्यक्ति को क्या पसंद है, उसके राइट क्या होने चाहिए, यहाँ पर व्यक्ति विशेष को महत्व दिया जाता है। लेकिन अगर Indian philosophy की बात करें तो यहाँ पर सोशल रिस्पॉन्सिबिलिटीज यानी कि सामाजिकता को महत्व दिया जाता है, सामाजिक दायित्व को महत्व जो है वो ज़्यादा दिया जाता है। अब देखिए Hindi में कुछ मेन पॉइंट्स मैंने लिख दिए हैं। जीवन एवं जगत के संदर्भ में अपनी दृष्टि को प्रस्तुत कर जिज्ञासा के संतुष्टि का प्रयास करते हैं, क्योंकि मेनली western philosophy में क्या था कि जिज्ञासा को संतुष्ट करना, विशेष जीवन पद्धति का अनुसरण यहाँ पर नहीं होता। जो जीवन पद्धति कोई भी व्यक्ति जिस प्रकार से अपनी बुद्धि के माध्यम से जो उसकी बुद्धि को अच्छा लगता है, जो वो अपनाना चाहता है, वो वही अपनाएगा। यहाँ पर आत्मानुभूति का कोई महत्व नहीं है। यहाँ पर इंडिपेंडेंट, ये यहाँ पर ये जो इनकी फिलोसफी है that is independent of religion, यानी कि रिलीजन को कम महत्व और लॉजिक्स और रीजन्स को ज़्यादा महत्व जो है वो दिया जाता है। चलिए थोड़ा सा Indian philosophy के बारे में भी ब्रीफ जानकारी ले लेते हैं। System of thoughts and reflections that were developed by the civilizations of the Indian subcontinent, यानी कि इंडिया के सब कॉन्टिनेंट में सभ्यताओं के विकास के साथ साथ जो भी थॉट्स मिले, जो भी रिफ्लेक्शंस, यानी कि जो भी चिंतनशील मनन या अध्ययन करके जो भी चीज़ें जो भी फिलोसफी के रूप में आई हैं वो सारी Indian philosophy कहलाएंगी। यहाँ पर कुछ आस्तिक विचारधाराएं यानी कि ऑर्थोडॉक्स आए, कुछ नास्तिक विचारधाराएं यानी कि अनऑर्थोडॉक्स। ऑर्थोडॉक्स की बात करें तो इसके रिगार्डिंग हम लोग बात करते हैं न्याय की, वैशेषिका की, सांख्य की, योग की, पूर्व मीमांसा की, वेदांता स्कूल ऑफ फिलोसफी की। अगर हम लोग अनऑर्थोडॉक्स की बात तो इसके रिगार्डिंग मेनली बुद्धिज़्म और जैनिज़्म की बात आती है। और ये जो Indian philosophy की बात करें तो यहाँ पर आगे भी बहुत सारी फिलोसॉफिकल प्रॉब्लम्स के रिगार्डिंग बात की जाती है, जैसे कि नेचर ऑफ वर्ल्ड यानी कि संसार की प्रकृति कैसी है, जिसको आप कॉस्मोलॉजी के नाम से जानते हैं। रियलिटी की नेचर क्या है, वास्तविकता की नेचर क्या होनी चाहिए, जिसको कि आप तत्व मीमांसा के बारे के नाम से जानते हैं। ज्ञान की प्रकृति कैसी होनी चाहिए, जिसे कि आप ज्ञान मीमांसा में पूरा अध्ययन करते हैं। उसके अलावा एथिक्स और ethics and philosophy of religion, क्योंकि यहाँ पर रिलीजन की स्टडी है, एथिक्स की स्टडी है, ठीक है, तो ये सारी चीज़ें Indian philosophy में आती हैं। तो चलिए अगर हम लोग डिफरेंस मेन मुद्दे पे आते हैं, अभी क्या डिफरेंस है Indian और western philosophy के बीच में, भारतीय दर्शन और पाश्चात्य दर्शन में अंतर क्या है। नंबर वन, अगर हम लोग western philosophy की बात करते हैं then western philosophy comprises of western European philosophical tradition. और अगर Indian philosophy की बात करेंगे तो it comprises of philosophical tradition of Indian subcontinent. Of course western philosophy जो है वो western कल्चर के बारे में बात करेगी, वहाँ के ट्रेडिशन के बारे में बात करेगी, और Indian philosophy है जो यहाँ के सब कॉन्टिनेंट के बारे में बात करेगी, यहाँ के ट्रेडिशंस के बारे में बात करेगी। Western philosophy was influenced by western religion. Western religion में मेनली क्या चीज़ें हैं, वेस्ट western की तरफ से कौन सा रिलीजन है, वहाँ पर मेनली देखिए वहाँ पर लॉजिक्स की ज़्यादा बात की जाती है, तर्क वितर्क की बात की जाती है। वहाँ पर ट्रुथ को एज इट इज़ एक्सेप्ट नहीं किया जाता है। वहाँ पर एनालिटिकल वे में हर एक चीज़ के हर एक पहलू की तरफ विचार करने के बाद ही किसी भी चीज़ के सत्यता या फिर असत्यता तक पहुँचा जाता है। ठीक है जी। तो इसीलिए वहाँ की अगर फिलोसफी की बात करें तो वहाँ पर मेनली कौन से सब्जेक्ट होंगे? साइंस, मैथमेटिक्स, पॉलिटिक्स। अगर इंडियन फिलोसफी की बात करें तो यहाँ पर किस चीज़ का ज़्यादा प्रभाव है, कौन कौन सी मेन यहाँ पर इन जो बातें हैं फिलोसफी के रिगार्डिंग, सब्जेक्ट है फिलोसफी के रिगार्डिंग होंगे, that is nature of world, संसार का नेचर क्या है, नेचर ऑफ रियलिटी यानी कि वास्तविकता की सच्चाइयाँ क्या है, वास्तविकता का आधार क्या है, नेचर ऑफ नॉलेज, ज्ञान का भी क्या स्वरूप है, ज्ञान भी किस प्रकार का होना चाहिए, जिसके रिगार्डिंग आप cosmology, metaphysics, epistemology, ethics, religion, इन सब की बात जो है वो आप करते हैं। चलिए आगे बढ़ते हैं। Indian thought is eventually ontological. कैसे? इट डजेंट मेक स्टॉप, ये तब तक नहीं रुकते हैं जब तक कि it makes a stab at what's really real, कि वास्तविकता में, वास्तव में वास्तविकता क्या है। जब तक इस चीज की प्राप्ति नहीं हो जाती है तब तक इंडियन फिलोसफर की जो थिंकिंग है वो बिल्कुल भी स्टॉप नहीं होती है। लेकिन western philosophy में, western फिलो, western philosophy में थॉट्स कैसे हैं, वहाँ पर western thoughts love the specificity of knowledge, यानी कि वहाँ पर्टिकुलर, देखिए अगर हम लोग यहाँ पे बात करते हैं इंडियन फिलोसफी की, तो यहाँ पर जो इंडियन फिलोसफी में जनरल नॉलेज की बात होती है, ठीक है, कॉमन नॉलेज की बात होती है, पूरा एक जनरल नॉलेज के बारे में हम लोग बात करते हैं। लेकिन वहाँ पर western philosophy में एक पर्टिकुलर पॉइंट की नॉलेज के ऊपर ज़्यादा जोर दिया जाता है। Western philosophy begins and ends with Christianity, क्योंकि वहाँ पर जो रिलीजन ही ऐसा वैसा है, ठीक है, वहाँ पर क्रिश्चियनिटी का प्रभाव ज़्यादा है। अगर इंडियन फिलोसफी की बात करें तो ये जो फिलोसफी है वो मिक्स है हिंदुइज्म का, इस्लामिक्स का, बुद्धिज़्म का, और भी बहुत सारे धर्म हैं, ठीक है, क्योंकि भारत में इस तरह, यहाँ पर जो सब कॉन्टिनेंट थे वहाँ यहाँ पर बहुत सारे धर्मों का प्रभाव जो है वो पड़ा है। Indian philosophy is integrated with religion while western philosophy is independent of religion, ये हम बात पहले भी कर चुके हैं। उसके बाद अगर इंडियन फिलोसफी की बात करें तो इंडियन फिलोसफी के रिगार्डिंग मेन बात आती है मोक्ष, मोक्ष की प्राप्ति, उस परम ब्रह्मा की प्राप्ति, ये हमारी इंडियन फिलोसफी का भाई तथ्य।
अंतिम ध्येय है, अंतिम उद्देश्य है। अगर हम लोग western philosophy की बात करें तो ये सिर्फ अब आज में विश्वास रखती है, भाई आज की परिस्थितियों की मांग क्या है, अब हमें किस चीज़ से सेटिस्फेक्शन मिलेगी, भाई अब आज को तो सेटिस्फाइड करें, कल की कल को देखेंगे, ठीक है। आज जो अच्छा लगता है ना भाई उसको कर दो, जो होगा देखा जाएगा, ठीक है जी। उनकी सोच है भाई, क्या कर सकती हैं। Indian philosophy is inner dependent, western philosophy is outer dependent. क्यों? बहुत बढ़िया बात लिखी गई है। इनर फिलोसफी जो है ना वो अपने अंदर, अपने अन, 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 अंदर से, यानी कि जो उन, उन्हें लगता है कि हमारे अंदर ही एक प्रकाश है, जो कुछ भी है मनुष्य के उसके खुद के अंदर है, उस लाइट की अनुभूति करना ही Indian philosophy का मेन ध्येय है। अगर western philosophy की बात करें तो वो अपनी खुशी जो है ना वो बाहरी संसार में ज़्यादा ढूंढते हैं। तो यही था basic difference between your western and Indian philosophy. I hope it's clear to you. Thank you so much guys for listening me.